स्टूडेंट, आज हम क्या जानने वाले हैं इस वीडियो में? तो इस वीडियो में हम आपको आज बताएंगे binary relation क्या चीज़ होती है, ठीक है, यानी जिसे हम कहते हैं द्विआधारी संबंध। तो द्विआधारी संबंध क्या चीज़ होता है इस वीडियो लेक्चर में हम आपको ये बताएंगे, ठीक है। जो प्रीवियस लेक्चर था उसमें हमने आपको इनवर्स, इनवर्स रिलेशंस क्या होते हैं एंड ए से बी में बनने वाले संबंध की संख्या कितनी होती है, यानी ए से बी में कितने संबंध बनेंगे, ये चीज़ आपको हमने फाइंड करना जो था प्रीवियस लेक्चर था उसमें हमने बताया, ठीक है। बट इस लेक्चर में हम आपको बताने वाले हैं द्विआधारी संबंध क्या चीज़ होते हैं, ठीक है। तो आइए हम द्विआधारी संबंध समझते हैं क्या चीज़ होता है। इस लेक्चर में आपको द्विआधारी संबंध एंड उसके कुछ प्रकार हैं, जैसे रिफ्लेक्सिव Relation क्या होता है, सिमेट्रिक Relation क्या होता है, ट्रांजिटिव Relation क्या होते हैं, जो हैं कुछ प्रकार हैं, टाइप्स हैं इनका इस वीडियो में।
डिस्कस हो के ये सब।
तो आइए करते हैं कि binary relation क्या चीज़ होता है। तो आज तक हमने क्या किया कि सेट ए लेते हैं, मान लीजिए कोई सेट ए होता है, ठीक है। हमने क्या लिया अभी तक, तो क्या करते थे कि सेट ए ले लेते थे, ठीक है। सेट में कोई एलिमेंट्स रहते थे, मान लीजिए वन है, टू है, थ्री है, एंड सेट बी होता है आपका तो ए बी। तो हम क्या करते थे, एक बी का कार्टेशियन प्रोडक्ट करते थे, तो हमें क्या मिलता था, वन ए मिलता था, ठीक है, एंड वन बी मिलता था, एंड वन सी ए आपका टू ए, ठीक है, two A two B and आपका थ्री ए, ठीक है, एंड थ्री बी, ये था ए क्रॉस बी निकालते थे। तो ए क्रॉस बी निकालने पर हमें ये मिलता था। फिर इसी का जो उपसमुच्चय होते थे, सबसेट होते थे, वही हमें Relation कहलाते थे। मान लीजिए कोई Relation आर ले लेते हैं कि one A and three B हो गया, ठीक है। इस प्रकार आर वन ले लेते हैं, are to, मतलब कि विभिन्न प्रकार के one B and one B हो गया, टू ए हो गया, टू बी हो गया।
ठीक है, are to बना लेते
तो ये सब क्या कहलाते थे कि ये सब एक रास ए से बी में बनने वाले संबंध हैं, ठीक है। ये सब क्या है, ए से बी में संबंध हैं। लेकिन आज हम आपको क्या करेंगे, सेट दो सेट नहीं लेंगे, केवल एक सेट लेंगे, ठीक है, केवल एक सेट लेंगे। मान लीजिए कि आपका सेट ए है, मान लीजिए कि आपका सेट ए है वन टू थ्री, ठीक है, एंड इसका स्वयं के साथ कार्टेशियन प्रोडक्ट निकालते हैं, यानी स्वयं के साथ ए क्रॉस ए निकालेंगे, ठीक है। तो ए क्रॉस ए निकालेंगे तो हमें क्या मिलेगा, मान लीजिए थोड़ी देर का ये है ए, फिर मान लीजिए कि ये क्या है वन टू थ्री है, तो वन का Relation बनाएंगे इन तीनों के साथ, तो one one and one two and one three, ठीक है। उसी प्रकार आपका टू वन, ठीक है, and two two and two three, उसके बाद फिर थ्री का लेंगे तो क्या होगा, three one and three two and three three, ठीक है। ये आपके एलिमेंट्स आएंगे इस प्रकार से इसमें।
तो ये तुम्हारा हुआ एलिमेंट्स, इस प्रकार से इसमें एलिमेंट्स आते हैं, ठीक है। हमने ए से ए पर संबंध बनाया। अभी तक हम क्या करते थे, सेट ए लेते थे एंड सेट बी लेते थे, इनका कार्टेशियन प्रोडक्ट निकालते थे तो ये सेट मिला, ठीक है। उसके बाद इसमें कोई संबंध आर वन are to, इसके उपसमुच्चय क्या होते हैं, इसके Relation होते हैं, ये सब हमने प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस किया है, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, इसके संबंध होते हैं। बट हमने क्या किया, सेट ए लिया, सेट ए का स्वयं के साथ, ठीक है, यानी set A one two three है, यानी set A one two three है, इनका स्वयं के साथ कार्टेशियन प्रोडक्ट का। तो वन जो है इन तीनों पर एक बार Relation बनाएगा, फिर टू जो है इन तीनों पर बनाएगा, थ्री इन तीनों पर बनाएगा। तो ए क्रॉस बी में जो एलिमेंट्स आएंगे इस प्रकार से एलिमेंट आएंगे ऑर्डर पेयर के रूप में। अब ये जो एलिमेंट्स हैं, अब इनका कोई सबसेट हम लेते हैं, ए क्रॉस ए का कोई सबसेट मान लेते हैं, आर लेते हैं कि आपका आर वन वन है, वन टू है एंड टू टू है एंड थ्री थ्री है, एंड आपका मान लेते हैं थ्री टू हो आ जाएगा या थ्री वन। तो ये सब क्या है, ये देख लीजिए, ये तुम्हारे क्या है Relation. अब इसके जो समुच्चय बना रहे हैं, उस समुच्चय जो इसके सबसेट है, मान लीजिए सबसेट है, तो ये सबसेट क्या कहलाता है, Relation कहलाता है। तो ये जो आपका क्या बना, Relation बना। इस प्रकार से और ले सकते हैं। तो ये सब क्या है, Relation. तो जो इस प्रकार से Relation बना, इस Relation का नाम हमने क्या दिया, द्विआधारी संबंध, ठीक है। गणित में इसे क्या कहा गया कि दो आधारी संबंध है, यानी कि ये क्या है आपका दो आधारी संबंध। तो इसकी डिफिनेशन निकल कर क्या आती है कि इसकी डिफिनेशन ये आती है कि R is subset of A cross A, R is subset of A cross A को द्विआधारी संबंध कहा जाता है। R is subset of A cross को द्विआधारी संबंध कहा जाता है, ठीक है। यानी कि ए क्रॉस ए का स्वयं के साथ कार्टेशियन प्रोडक्ट निकालने के बाद जो उसके सबसेट होंगे वह Relation का, वह क्या कहलाएंगे, द्विआधारी संबंध कहलाएंगे। तो ये जो आर सबसेट, ये आर जो है सबसेट होगा ए क्रॉस ए का, तो ये आर क्या कहलाएगा, द्विआधारी संबंध कहलाएगा, ठीक है। तो ये होता है आपका द्विआधारी संबंध। इस प्रकार से आप समझ सकते हैं। आपको कोई सेट दिया गया है कि सेट ए इक्वल टू दिया गया है, मान लीजिए कि सेट ए आपका है वन ए, ठीक है। तो कह रहा है कोई व्यक्ति इस पर आप निकालिए द्विआधारी संबंध निकालिए। तो इस पर हम यदि द्विआधारी संबंध फाइंड करते हैं तो हमें क्या मिलता है कि ए क्रॉस ए करेंगे, तो ए क्रॉस ए करते हैं तो हमें क्या मिलता है, वन वन मिलेगा एंड वन ए मिलेगा, ठीक है। क्या मिलेगा, one one and one, one का, वन का स्वयं के साथ एंड वन का ए के साथ, फिर ए का वन के साथ एंड ए का स्वयं ए के साथ, ठीक है। ये जो एलिमेंट्स इसमें आ रहे हैं ये होंगे आपका। तो आप लोग इस प्रकार समझ सकते हैं, ये हुआ आपका एक राशि। अब इसका जो सबसेट होगा, मान लीजिए वन वन है, ठीक है, एंड वन है, अब ये क्या कहलाएगा Relation के, क्योंकि जो आर है सबसेट है किसका, ए क्रॉस ए का। देख सकते हैं कि वन वन जो है ए में विद्यमान है and one A A cross A में विद्यमान है, one one and one A. तो ये क्या हुए हुए आपके, ये हुए आपके क्या रिले दो आधारी संबंध, ठीक है। इस प्रकार से जो आर होगा आपका द्विआधारी संबंध होगा। तो हमने ये सब देखा। अब आपसे कोई पूछता है कि ए क्रॉस ए में एलिमेंट्स कितने होंगे एंड ए क्रॉस ए के जो ए क्रॉस ए के यानी कि ए पर जो द्विआधारी संबंध बनेंगे उनके नंबर क्या होंगे, इस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो हम देखते हैं कि ए क्रॉस ए में जो नंबर होंगे कितने होंगे, एन, ठीक है। ए क्रॉस ए में जो नंबर होंगे, हमने प्रीवियस लेक्चर, आप लोग यदि प्रीवियस लेक्चर नहीं देखें तो उन्हें देख लीजिएगा, ये सब आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ए क्रॉस ए जो होगा उसमें जो नंबर होंगे, ठीक है, एलिमेंट्स के जो नंबर होंगे क्या होंगे, यदि इसमें एन एलिमेंट्स हैं एन एलिमेंट सेट ए में, तो ए क्रॉस ए में कितने एलिमेंट्स होंगे, एन क्रॉस एन होंगे, ठीक है, क्योंकि आर्डर पेयर ही होता है, इसको हम एन तरीके से फिल कर सकते हैं, इसको एन तरीके से, इसमें कितने होंगे एन क्रॉस एन, यानी कि इसमें जो एलिमेंट्स आएंगे कितने आएंगे एन क्रॉस एन, यानी कि एन स्क्वायर होंगे, ठीक है। जैसे एग्जांपल हमने लिए थे, ए में कितने एलिमेंट्स थे, दो एलिमेंट्स थे, तो इसमें जो ए, इसमें ए क्रॉस ए में एलिमेंट्स का नंबर आया कितना है, फोर आया, क्योंकि हम कर सकते हैं ये आपका कितना है, एन का नंबर कितना है, दो, दो का स्क्वायर यानी कि फोर, ठीक है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं। हमने सेट ए लिया था, इसमें एलिमेंट्स कितने थे, one two three, three elements थे, तो इसमें कितने आएगा आपके इस फार्मूले के हिसाब से, तीन का स्क्वायर यानी तीन तरीका कितना आएगा, नौ। आप गिन सकते हैं, वो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, कितने एलिमेंट्स आए, नौ एलिमेंट्स आए। तो आपसे यदि कोई पूछता है कि सेट ए जो आपका सेट ए दिया हुआ है, इसके जो हम द्विआधारी मतलब एक राशि निकालेंगे तो इसमें कितने एलिमेंट्स आएंगे, तो इसमें एलिमेंट्स आएगा आपका एन स्क्वायर। अब कोई पूछता है कि ए पर बनने वाले द्विआधारी संबंधों की संख्या आप फाइंड कीजिए, ज्ञात कीजिए, आप उसको कैसे ज्ञात करेंगे, ठीक है। ए पर बनने वाले द्विआधारी संबंधों की संख्या, ए पर बनने वाले द्विआधारी संबंधों की संख्या, ठीक है। आपसे यदि कोई पूछ ले इस पर बनने वाले द्विआधारी संबंधों की संख्या आप फाइंड कीजिए, तो कैसे आप फाइंड करेंगे ये आपको हम बताने जा रहे हैं। तो हमने देखा कि ए, ये जो है आपको एग्जाम्पल ले लीजिए कि एक एग्जाम्पल है वन टू एंड थ्री, ठीक है, ये क्या है one and two and three. तो ए क्रॉस ए निकालेंगे तो क्या आएगा, ये जो हमने निकाला यही, ठीक है, ये सेम यही वाला आएगा, ये इतना है एंड ये आपका आएगा वन टू थ्री, ठीक है। तो इतने एलिमेंट कितने आए, नाइन एलिमेंट आए। नंबर ऑफ ए क्रॉस ए में कितने एलिमेंट्स आ रहे हैं, ए। अब हमने बताया किसी सेट में ए क्रॉस ए क्या होगा, एक सेट होगा। हमने क्या बताया कि किसी सेट में यदि एन एलिमेंट्स हैं तो उसके उपसमुच्चयों की संख्या टू की पावर एन होती है, ठीक है। हमने सेट थ्योरी से ही आपको बताते चले आए हैं कि इसमें यदि किसी सेट में एन एलिमेंट्स हैं तो उनमें बनने वाले उपसमुच्चयों की संख्या टू की पावर एन होती है, ठीक है। तो एक राशि में जो बनेगा, मतलब कि एक राशि में जो उपसमुच्चयों की संख्या होगी ए क्रॉस ए के उपसमुच्चयों की संख्या कितनी होगी, उपसमुच्चयों की संख्या जो होगी कितनी होगी, टू की पावर नाइन होगी, यानी कि टू की पावर होगी आपकी एन, ठीक है, एन एलिमेंट्स है, तो ये कितना हुआ, टू की पावर एन। तो यही जो एक राशि के उपसमुच्चयों की संख्या होने वाली द्विआधारी संबंधों की संख्या, ठीक है, यही आपकी क्या कहलाती है कि ए पर बनने वाले द्विआधारी संबंधों की संख्या। उसमें जो प्रीवियस लेक्चर था उसमें क्या होता था, ए से बी में बनने वाले द्विआधारी संख्या की संख्या कितनी होती थी, टू की पावर एम एन होती है, क्योंकि उसमें सेट ए में एम एलिमेंट्स, इसमें एन एलिमेंट्स, तो कितनी हो गई, टू की पावर एम हो गई। तो ये आपका हुआ, ठीक है। तो फार्मूले से क्या निकल गया, फार्मूले से ये निकल के आया कि यदि कोई सेट, यदि सेट ए, तो इसको हम फाइंड कर सकते हैं कितना, यदि सेट, यदि समुच्चय ए में एन एलिमेंट्स हों, एन एलिमेंट्स हों, तो ए पर बनने वाले, ए पर बनने वाले द्विआधारी, द्विआधारी संबंधों की संख्या, संबंधों की संख्या कितनी होती है, संबंधों की संख्या टू की पावर एन स्क्वायर होती है। कितनी होती है, टू की पावर एन स्क्वायर होती है, ठीक है, देख लीजिए कितनी होती है, टू की पावर एन स्क्वायर होती है ये, ठीक है। चूँकि एन एलिमेंट्स हैं तो ए क्रॉस ए में कितने एलिमेंट्स होंगे, एन क्रॉस एन, यानी कि एन स्क्वायर होंगे, एन इंटू एन यानी एन स्क्वायर होंगे, तो एन स्क्वायर होंगे ए क्रॉस ए में एलिमेंट्स की संख्या, तो उस पर बनने वाले संबंधों की संख्या कितनी होगी, टू की पावर एम होगी एन स्क्वायर, ठीक है, टू की पावर एन स्क्वायर होगी, यानी कि जो उपसमुच्चयों की संख्या वही क्या है, संबंधों की संख्या, ए पर बनने वाली द्विआधारों की संबंध संख्या, ठीक है। उसमें जो था ए से बी में बनने वाली संख्या टू की पावर एम एन बताया था, इसमें जब खुद वही सेट पर किया जा रहा है तो एम के बदले एन हो गया, तो ये क्या हो गया, टू की पावर एन स्क्वायर। आप इस प्रकार से भी समझ सकते हैं। तो आई होप आप लोग इसे समझ चुके होंगे, ठीक है। एंड आपका जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें हम आपको बताएंगे क्या ये जो टाइप्स हैं, ठीक है, रिफ्लेक्सिव Relation होगा आपका, उसमें सिमेट्रिक होगा एंड ट्रांजिटिव Relation होगा, उसके बाद होगा आपका एंटी सिमेट्रिक Relation, ठीक है, एंड एक होता है इक्विवेलेंट Relation। तो ये सब लेक्चर, ये सब आपको प्रीवियस लेक्चर में हम बताएंगे, ठीक है। चूँकि इस लेक्चर में बताएंगे तो वीडियो बहुत आपकी लॉन्ग हो जाएगी, सो आपको नेक्स्ट लेक्चर में बताया जाएगा। सो हम वीडियो को एंड करते हैं, ठीक।
इस चैनल से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट एवं शेयर कीजिए।